हेलो स्टूडेंट्स, देखिए वस्त्रों पे परिसज्जाओं के विषय में हम अध्ययन कर रहे थे और अध्ययन के क्रम में जो है हम लोगों ने वस्त्रों पे की जाने वाली परिसज्जाओं को चार भागों में विभाजित किया, अर्थात चार प्रकार से हम वस्त्रों पे परिसज्जाएं कर सकते हैं। पहला प्रकार क्या है आपको याद होगा, क्योंकि पहला प्रकार मैंने करा दिया है। पहला प्रकार होता है वस्त्रों पे निघर्षण करना या वस्त्रों पे सफाई करना, ठीक है। और दूसरा जो प्रकार है आज हम लोग इस क्लास में लेंगे, दूसरा प्रकार क्या है, वस्त्रों पे विरंजन की प्रक्रिया, तीसरा रंगाई और चौथा छपाई। तो विरंजन की प्रक्रिया वस्त्रों पे क्यों इम्पोर्टेंट है या क्यों करने की आवश्यकता महसूस होती है? विरंजन करने का जो है मुख्य रीज़न ये होता है कि जब हम तंतुओं के द्वारा वस्त्रों का निर्माण करते हैं तो जो तंतुओं के अंदर उपस्थित पेक्टिन होता है, मोम होता है, या जैसे करघे का प्रयोग किया जाता है वस्त्र निर्माण के लिए तो उसका ग्रीस हुआ, तेल हुआ, या फिर किसी अन्य प्रकार की जो अशुद्धियां होती हैं। जब हम प्राकृतिक तंतुओं से वस्त्रों का निर्माण करते हैं तो जो प्राकृतिक जो उनका रंग होता है, जो सफेद रंग होता है, वो क्या होता है, अन्य कलर में क्या होता है, परिवर्तित हो जाता है। तो बेसिकली यदि विरंजन की हम लोग बात करें तो वस्त्रों पे वस्त्रों पे जो पहले जो सफेद रंग था, यानी कि सफेद रंग लाने की क्रिया को ही क्या कहा जाता है, विरंजन कहा जाता है या ब्लीचिंग कहा जाता है। वस्त्रों पे सफेद रंग लाने की प्रक्रिया को ब्लीचिंग या विरंजन कहते हैं। वस्त्रों पर सफेद रंग लाने या यूं कहें सफेदी लाने की प्रक्रिया को विरंजन कहा जाता है। विरंजन कहा जाता है, ठीक है। जो वस्त्र हमारे होते हैं, जिस समय वस्त्रों का निर्माण हो रहा होता है, वस्त्र निर्माण के समय जो तंतुओं में उपस्थित पैक्टिन है, मोम है, अन्य प्रकार की अशुद्धियां हैं, उनके कारण जब वस्त्रों का जो रंग है वो प्राकृतिक सफेदी से हट करके उनका रंग जो है परिवर्तित हो जाता है। तो जब वस्त्र का निर्माण हो जाता है तो वापस वही सफेदी लाने की जो प्रक्रिया होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, विरंजन कहते हैं, ठीक है ना। उसे ही हम क्या कहते हैं, विरंजन कहते हैं। तो अब विरंजन ला आ, का प्रयोग करने की या सफेदी लाने की आवश्यकता क्यों होती है, क्यों होती है? मैंने अभी आपको बताया है, वस्त्र निर्माण प्रक्रिया के दौरान रेशे में उपस्थित मोम, पेक्टिन, वर्णक, ग्रीस तथा अन्य अशुद्धियाँ। उपस्थित होने के कारण तंतुओं का रंग पूर्ण सफ़ेद नहीं होता है। और जब तंतुओं का रंग पूर्ण सफ़ेद नहीं होता है तो इससे निर्मित होने वाले जो वस्त्र होते हैं, निर्मित होने वाले जो वस्त्र हैं, किनसे? इन तंतुओं से, ठीक है, निर्मित होने वाले जो वस्त्र हैं वे भी पूर्ण सफ़ेद नहीं होते हैं, इसलिए उन पे सफ़ेदी लाने के लिए विरंजन का प्रयोग किया जाता है। तो विरंजन को यदि एक लाइन में आपको समझना हो तो आप इस प्रकार से समझेंगे, जो रेशे होते हैं, रेशों में उपस्थित जो आ, मोम होता है, पेक्टिन होता है, ग्रीस आ, जो है वो करघे से जो है वो ग्रीस आ, उस पर लगता है, या अन्य प्रकार की जो अशुद्धियाँ होती हैं, वर्णक भी होते हैं रेशों के अंदर, ये क्या करते हैं, जो सफ़ेदी होती है, जो रेशों की सफ़ेदी होती है, उसको वो ठीक से उजागर नहीं कर पाते हैं या उसको दबा देते हैं, कम कर देते हैं। तो तंतुओं के अंदर ही चूंकि जो सफ़ेदी है वो क्लियरली साफ तरीके से नहीं नजर आती है, इस वजह से जब हम उन तंतुओं से वस्त्रों का निर्माण करते हैं तो वस्त्र भी जो है वो पूरी तरीके से सफ़ेद नहीं हो पाते हैं और तंतुओं से निर्मित वस्त्रों पर पूर्ण रूप से सफेदी लाने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, विरंजन कहलाती है। यानी कि हम परिसज्जा के माध्यम से, हम फिनिशिंग वर्क के माध्यम से अपने वस्त्र को एक प्राकृतिक सफेदी वाली चमक जो है देने का प्रयास करते हैं ब्लीचिंग के माध्यम से। किसके माध्यम से? ब्लीचिंग के माध्यम से, ठीक है। नेक्स्ट आए, विरंजन की प्रक्रिया बेसिकली दो रूपों में की जाती है। विरंजन अर्थात ब्लीचिंग की प्रक्रिया दो रूपों में की जाती है। कितने रूपों में की जाती है? दो रूपों में की जाती है। कौन-कौन से रूप हैं? एक होता है प्राकृतिक विरंजन की प्रक्रिया या प्राकृतिक विधि, प्राकृतिक विरंजन की प्रक्रिया, और दूसरा होता है कृत्रिम विरंजन की प्रक्रिया, कृत्रिम विरंजन की प्रक्रिया। ये दो रूपों में हम क्या करते हैं, विरंजन की प्रक्रिया को जो है प्रयोग में लेते हैं। एक है प्राकृतिक विरंजन की प्रक्रिया और दूसरा है कृत्रिम विरंजन की प्रक्रिया। प्राकृतिक विरंजन की प्रक्रिया की यदि हम लोग बात करते हैं तो प्रकृति की जो है एक अनुपम देन है जिसको हम bleaching के लिए प्रयोग में लेते हैं, वो है सूर्य की किरणें और हवा। इसके साथ ही साथ जो घास होती है उसका प्रयोग भी जो है विरंजन के लिए किया जाता है। तो प्राकृतिक यदि हम लोग तत्वों की को देखने की कोशिश करें या विरंजन के लिए प्रयोग में लें तो घास है, हवा है और सूर्य की किरणें हैं। ये सबसे बड़े उदाहरण हैं प्राकृतिक विरंजन के लिए। इनका प्रयोग करके हम वस्त्रों पे एक सफ़ेदी लाने का प्रयास जो है वो करते हैं। तेज धूप में यदि आप किसी दाग युक्त यदि वस्त्र को जो है आप रख देते हैं तो उस पे जो धब्बे हैं या दाग लगे हुए हैं, कई बार ऐसा होता है कि बहुत तेज धूप जो है जब उसके ऊपर पड़ती है तो जो उसका वस्त्र के ऊपर जो एक थोड़ा बहुत भी कलर होता है वो कलर क्या होता है, धूप के कारण उड़ जाता है। धूप के कारण क्या होता है, उड़ जाता है और वस्त्र पूर्णतः सफेद नजर आते हैं। लेकिन जो प्राकृतिक विरंजन होता है, जो नेचुरल bleaching है, जब हम वस्त्रों पे प्रयोग में लेते हैं तो इससे समय और कहीं ना कहीं ऊर्जा, समय और ऊर्जा इन दोनों का व्यय बहुत ज़्यादा होता है। समय और ऊर्जा इन दोनों का व्यय जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। साथ ही साथ प्राकृतिक जो bleaching है वो कई तंतुओं पे किया जा सकता है, लेकिन कई तंतुओं पे ये bleaching नहीं हो पाती है। कई तंतुओं पे किया जा सकता है लेकिन कई तंतुओं पे ये bleaching नहीं होती है। तो जिन तंतुओं पे प्राकृतिक ब्लीच प्रयोग में नहीं लिए जाते हैं उन तंतुओं पे फिर हम कृत्रिम विरंजन का प्रयोग करते हैं, यानी कि आर्टिफिशियल तरीके से हम bleaching करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पे जो है वन बाय वन हम लोग देखते हैं। प्राकृतिक विरंजन की हम लोग बात करते हैं।
इस प्रकार के विरंजन के लिए हरी घास तथा सूर्य की किरणें मुख्य रूप से प्रयोग में ली जाती हैं। मुख्य रूप से प्रयोग में ली जाती है। इस प्रक्रिया में समय तथा श्रम, समय तथा श्रम अधिक उपयोग में लिया जाता है। इस प्रकार के विरंजन प्रक्रिया के लिए, इस प्रकार की विरंजन प्रक्रिया के लिए अधिक स्थान की आवश्यकता होती है। ठीक है, अधिक स्थान की आवश्यकता होती है। और जिन वस्त्रों पर या जिन रेशों पर रसायनों का हानिकारक प्रभाव पड़ता है, हानिकारक प्रभाव पड़ता है, उन्हें प्राकृतिक विरंजन का प्रयोग करके परिसज्जित करते हैं, परिसज्जित करते हैं। तो ये जो है प्राकृतिक विरंजन के विषय में जो है हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। प्राकृतिक विरंजन के लिए जो प्रयोग में लिया जाता है, क्या प्रयोग में लिया जाता है? इसके लिए हरी घास और सूर्य की किरणें, हरी घास और सूर्य की किरणों को जो है वो प्रयोग में लिया जाता है मुख्य रूप से, ठीक है, मुख्य रूप से। जैसा कि मैंने आपको कहा कि हवा का प्रयोग भी जो है इसके लिए किया जा सकता है, लेकिन यदि मूलभूत रूप में देखें तो मूलभूत रूप में जो है हरी घास और सूर्य की किरणों का प्रयोग किया जाता है। इस प्रक्रिया में समय तथा श्रम ज्यादा लगता है। समय तथा श्रम क्या होता है इस प्रक्रिया में अधिक लगता है, आ, क्योंकि ये आ, मतलब टाइम टेकिंग प्रोसेस है। जब सूर्य की किरणों की हम लोग बात करते हैं तो सूर्य की किरणों का प्रयोग हम आ, अपने 24 घंटे में से ये मान के चलें कि केवल प्रॉपरली यदि देखा जाए तेज सूर्य की किरणें चाहिए तो हमें नौ से दस बजे के बाद और शाम को चार बजे से पहले ही जो है इसका प्रयोग करना होगा। तो हमारे लिए जो है एक समयबद्धता जो है वो बंध जाती है, समयबद्ध हो जाते हैं हम लोग और समयबद्ध होकर के हम इसका प्रयोग करते हैं। तो इस प्रक्रिया में समय और श्रम क्या होता है, अधिक लगता है। इस प्रकार के विरंजन की प्रक्रिया के लिए अधिक स्थान की भी आवश्यकता होती है। क्या होती है? अधिक स्थान की भी आवश्यकता होती है। जो स्पेस है, जो प्लेस है आपका, जहां पे आप विरंजन की प्रक्रिया करेंगे, जब हरी घास के ऊपर करेंगे तो भी आपको जो है आ, स्थान की आवश्यकता होगी। यदि सूर्य की किरणें अगर आपको चाहिए तो, तो किरणों का प्रत्यक्ष प्रयोग आपको करना होगा, तो वहां पे भी स्थान की अधिक आवश्यकता आपको होगी। और लास्ट, जिन वस्त्रों पर, जिन रेशों पर रसायनों का हानिकारक प्रभाव पड़ता है, जिन तंतुओं पर या जिन वस्त्रों पर रसायनों का हानिकारक प्रभाव पड़ता है, उन वस्त्रों या उन तंतुओं पर हम क्या करते हैं, प्राकृतिक विरंजन का प्रयोग करते हैं। तो ये प्राकृतिक विरंजन के विषय में था। अब कृत्रिम विरंजन की बात करते हैं। इस प्रकार के विरंजन के लिए, इस प्रकार के विरंजन के लिए रासायनिक पदार्थों का प्रयोग किया जाता है। रासायनिक पदार्थों का प्रयोग किया जाता है। कृत्रिम विरंजन की यदि हम लोग बात करते हैं तो इस प्रकार का जो विरंजन होता है वो आ, उसमें किसका प्रयोग किया जाता है, तो उसमें रासायनिक पदार्थ जो होते हैं, जो केमिकल एलिमेंट्स होते हैं, उनका प्रयोग किया जाता है और इनके प्रयोग के द्वारा वस्त्रों में जो है सफेदी लाने का प्रयास किया जाता है। किस वस्त्र पर विरंजन करना है और किस रसायन का प्रयोग करके करना है, इस बात पर विशेष ध्यान दिया जाता है, विशेष ध्यान दिया जाता है, जिसके लिए जिसके लिए रेशे का प्रकार, रेशे की प्रकृति, रेशे पर भौतिक तथा रासायनिक प्रभाव। इत्यादि पर निर्भर करता है, इत्यादि पर निर्भर करता है। अर्थात जिन वस्त्रों पे हम प्राकृतिक विरंजन यानी कि जो नेचुरल ब्लीचिंग है नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे वस्त्रों पर हम क्या करते हैं, कृत्रिम जो है विरंजन का प्रयोग करते हैं और कृत्रिम विरंजन के अंदर रासायनिक पदार्थों के प्रयोग के माध्यम से हम क्या करते हैं, वस्त्रों पे ब्लीचिंग करने का प्रयास करते हैं। किस वस्त्र पे, किस वस्त्र पे कौन सा विरंजन प्रयोग में लेना है, ध्यान रखेंगे, ये दो तथ्य जो है वो इंपॉर्टेंट है। किस वस्त्र पे, ठीक है, किस वस्त्र पे कौन सा विरंजन यानी कि किस प्रकार का रसायन विरंजन के लिए प्रयोग में लेना है, ये जो है हम लोग ध्यान रखेंगे, ये सबसे महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि हर एक रेशे पे, हर एक रेशे के ह, पे हर एक प्रकार का रसायन जो है वो प्रयोग में नहीं लिया जाता है, उनके विपरीत यानी कि प्रतिकूल प्रभाव जो है वो देखे जा सकते हैं। तो हमें ध्यान रखना होगा कि कौन-कौन से केमिकल्स हैं जो किस प्रकार के रेशे पर जो है वो इफेक्ट डालते हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रख के, इन सब के मद्देनज़र हम क्या करेंगे, कौन से वस्त्र पे किस प्रकार के रसायन का प्रयोग करना है, ये हमें ध्यान रखना है। और ये चीज़ों को ध्यान रखने के लिए हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि जो रेशा है, रेशे का प्रकार क्या है, जो रेशा है उसकी प्रकृति क्या है, यानी कि नेचर क्या है रेशे का जो है, और तीसरा उसके ऊपर भौतिक और रासायनिक जो अभिक्रियाएं होती हैं, प्रक्रियाएं होती हैं, उनका किस प्रकार का प्रभाव पड़ता है। तो ये चीज़ें जो है हमें क्या करनी होंगी, ध्यान रखनी होगी। और इन सब चीज़ों को ध्यान में रख करके किस प्रकार का रसायन जो है ब्लीचिंग के लिए इनके ऊपर प्रयोग में लिया जाएगा, इसको सुनिश्चित किया जाता है। तो इस प्रकार से विरंजन की प्रक्रिया के दो रूप हो गए। पहला रूप क्या हुआ, प्राकृतिक विरंजन, जिसमें हम प्राकृतिक तत्वों का प्रयोग कर रहे हैं, जिसमें सूर्य की किरणें और घास, ये मुख्य रूप से जो है वो प्रयोग में ली जाती हैं। और ऐसे तंतु जिन पे प्राकृतिक विरंजन प्रयोग में नहीं लिया जाता है उन पे हम कृत्रिम विरंजन प्रयोग में लेते हैं। और कृत्रिम विरंजन हम लोग विभिन्न रसायनों के द्वारा करते हैं। और रसायनों का प्रयोग करने से पहले भी हमें इस बात की जांच कर लेनी चाहिए कि जिस वस्त्र पे या जिस रेशे पे हम रसायन का प्रयोग कर रहे हैं उस रेशे का प्रकार क्या है, के ऊपर भौतिक और रासायनिक अभिक्रियाओं का क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो इन सब चीजों को ध्यान रख के वस्त्रों पर क्या किया जाता है, विरंजन किया जाता है। नेक्स्ट, विरंजन की प्रक्रिया के लिए, विरंजन की प्रक्रिया के लिए जो पदार्थ प्रयोग में लिए जाते हैं, जो पदार्थ प्रयोग में लिए जाते हैं उन्हें विरंजक कहा जाता है। विरंजक अर्थात ब्लीच कहा जाता है। ठीक है, विरंजन की प्रक्रिया के लिए याद रखेंगे, विरंजन की, ब्लीचिंग की प्रक्रिया के लिए जो पदार्थ प्रयोग में लिए जाते हैं उन्हें ही हम क्या कहते हैं, विरंजक कहते हैं। उन्हें ही हम क्या कहते हैं, विरंजक कहते हैं। और ये विरंजक दो प्रकार के होते हैं। विरंजक दो प्रकार के होते हैं, ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक और अपचयन प्रतिकर्मक, अर्थात यदि इंग्लिश में देखने का प्रयास करें तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट, ये दो प्रकार के जो है वो क्या होते हैं, क्या होते हैं, विरंजक होते हैं, जिनका प्रयोग हम विरंजन की प्रक्रिया के लिए करते हैं। कौन-कौन से? ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक और अपचयन प्रतिकर्मक। एक एक को जो है हम लोग ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक की बात करते हैं तो ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक बेसिकली वे प्रतिकर्मक या वे एजेंट होते हैं जो वस्त्रों के संपर्क में आते ही उनके जो ऑक्सीजन होते हैं वो क्या करते हैं, जो दाग धब्बे होते हैं वस्त्रों पे उनको रंगहीन बना देते हैं। उनको क्या करते हैं, रंगहीन बना देते हैं और इस प्रकार से जो वस्त्र होते हैं वो हमारे सफेद नजर आने लगते हैं। ठीक है ना, जब रंगहीन बना देंगे तो वस्त्र जो है वो सफेद नजर आएंगे। तो ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक के जो यौगिक हैं जब वो वस्त्रों के संपर्क में आते हैं तो संपर्क में आते ही उनके जो ऑक्सीजन है वो दाग धब्बों को रंगहीन बना देते हैं, जिनसे हमें जो वस्त्र हैं वो सफेद दिखने लगते हैं। अर्थात इस प्रकार के प्रतिकर्मक में ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होती है। ऑक्सीकरण की प्रक्रिया यानी कि ऑक्सीडाइजिंग होता है, प्रक्रिया होती है, जिससे ऑक्सीजन वस्त्रों के संपर्क में आते ही दाग तथा धब्बों पर दाग धब्बों को रंगहीन बना देते हैं, रंगहीन कर देते हैं। इस प्रतिकर्मक का प्रयोग सभी प्रकार के रेशों पर किया जा सकता है, सभी प्रकार के रेशों पर किया जा सकता है। वानस्पतिक रेशों से, वानस्पतिक रेशों से निर्मित वस्त्रों के लिए ये अधिक उपयोगी होते हैं, ये अधिक उपयोगी होते हैं। ठीक है, ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक की यदि हम लोग बात करते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की हम लोग बात करते हैं, तो इस प्रकार के जो प्रतिकर्मक प्रतिकर्मक होते हैं उनमें ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होती है, यानी कि ऑक्सीडाइजिंग की प्रक्रिया होती है। जब ये वस्त्रों के संपर्क में आते हैं तो संपर्क में आने के पश्चात जो दाग धब्बों के रंग होते हैं, जो दाग धब्बों के रंग होते हैं, ऑक्सीकरण की प्रक्रिया के पश्चात जो यौगिक होते हैं वो उनके ऊपर क्रिया करते हैं और ऑक्सीडाइजिंग की प्रक्रिया के पश्चात जो दाग धब्बे के रंग हैं वे रंगहीन हो जाते हैं और वस्त्र क्या लगने लगते हैं, सफेद लगने लगते हैं। तो ऑक्सीजन वस्त्रों के संपर्क में आते हैं, दाग धब्बों को रंगहीन कर देते हैं। इस प्रतिकर्मक का प्रयोग सभी प्रकार के रेशों पर किया जा सकता है। इस प्रकार के प्रतिकर्मक का प्रयोग यानी कि ऑक्सीकरण प्रतिकर्मक का प्रयोग जितने भी रेशे हैं सभी प्रकार के रेशों पर आसानी से किया जा सकता है। लेकिन जो वेजिटेटिव फाइबर होते हैं यानी कि वानस्पतिक रेशे होते हैं, जिनको हम वनस्पति जगत से प्राप्त कर रहे हैं, जिनको हम वनस्पति जगत से प्राप्त कर रहे हैं, कौन-कौन से रेशे होते हैं, कौन-कौन से रेशे होते हैं आपको याद होगा। वनस्पति जगत से प्राप्त होने वाले रेशे जो हैं वानस्पतिक रेशे, जिनमें हम तनों से जो है रेशों को प्राप्त करते हैं, बीजों से हम रेशों को प्राप्त करते हैं और पत्तियों से हम रेशों को प्राप्त करते हैं। तो जो वानस्पतिक जगत से प्राप्त होने वाले रेशे हैं उनके लिए इस प्रकार के प्रतिकर्मक सर्वाधिक प्रयोग में लिए जाते हैं और उपयोगी भी होते हैं, और उपयोगी भी होते हैं। वानस्पतिक रेशों के लिए सर्वाधिक उपयोगी जो प्रतिकर्मक हैं bleaching के लिए वो कौन से हैं, वो ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक होते हैं। अब ये ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक कितने प्रकार के होते हैं या कौन-कौन से होते हैं, तो ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक में यदि हम लोग देखें तो सबसे पहले फर्स्ट नंबर पे जो है सूर्य की रोशनी प्लस इसके साथ ही साथ हरी घास को शामिल किया जाता है। दूसरा पोटेशियम परमैंगनेट, तीसरा सोडियम हाइपोक्लोराइड, चौथा सोडियम परबोरेट, पांचवा हाइड्रोजन परऑक्साइड, छठा सोडियम क्लोराइड, सातवां पोटेशियम डाइक्रोमेट, आठवां पोटेशियम परसल्फेट। तो इस प्रकार से जो है ऑक्सीकारक जो प्रतिकर्मक है, ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक में ये हम लोग आठ तरह के प्रतिकर्मक का जो है वो प्रयोग करते हैं। ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक के लिए इस प्रकार से आठ तरह के प्रतिकर्मकों का प्रयोग किया जाता है, यानी कि एट एजेंट्स जो है वो प्रयोग में लिए जाते हैं। सूर्य की रोशनी और उसके साथ हरी घास, potassium permanganate, sodium hypo hypochlorite, then sodium perborate, hydrogen peroxide का प्रयोग करते हैं, सोडियम क्लोराइड का प्रयोग करते हैं, पोटेशियम डाइक्रोमेट का प्रयोग करते हैं और लास्ट पोटेशियम परसल्फेट का प्रयोग करके हम ऑक्सीकारक एजेंट्स जो है प्रयोग में लेते हैं। किसके लिए? ब्लीचिंग के लिए। नेक्स्ट आइए, जो दूसरा प्रकार है, जो दूसरा प्रतिकर्मक है या जो दूसरा एजेंट है या जिसको हम लोग दूसरे तरीके से जो है वो ब्लीचिंग के लिए प्रयोग में लेते हैं, वो होते हैं अपचयन प्रतिकर्मक यानी कि रिड्यूसिंग एजेंट। इसका प्रयोग करने पर वस्त्र के ऑक्सीजन, वस्त्र के ऑक्सीजन वस्त्र से अलग हो जाते हैं। और वस्त्र सफेद लगने लगता है।
जो हम लोग ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक का प्रयोग कर रहे थे उसके प्रयोग से क्या हो रहा था, जो ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक के जो ऑक्सीजन के यौगिक हैं वो वस्त्रों के संपर्क में आकर के दाग धब्बों को रंगहीन बना रहे थे, यानी कि जो उनके यौगिक हैं उनको रंगहीन कर रहे थे। लेकिन जब यहाँ पे जब हम लोग अपचयन प्रतिकर्मक की बात करते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट्स की बात करते हैं, तो ये एजेंट्स क्या करते हैं, जब ये वस्त्र के संपर्क में आते हैं, जब ये वस्त्र के संपर्क में आते हैं तो वस्त्रों में उपस्थित जो ऑक्सीजन होते हैं ये उन्हीं को नष्ट करते हैं या ये उन्हीं पे जो है वो प्रभाव डालते हैं, जिनसे जो वस्त्र होते हैं वो क्या होने लगते हैं, सफेद नजर आने लगते हैं। इस प्रतिकर्मक का प्रयोग जांतव रेशे पर, जांतव रेशों पर अधिक किया जाता है। जो जंतु जगत से जो है हमें रेशे प्राप्त हो रहे हैं उन पे हम क्या करते हैं, इस प्रकार के प्रतिकर्मक का प्रयोग जो है वो सर्वाधिक करते हैं। कौन-कौन से रेशे हैं, ऊन और रेशम। बेसिकली यदि देखा जाए, मुख्य रूप से देखें तो ऊन पर और रेशम पर हम इस प्रकार के प्रतिकर्मक का प्रयोग जो है वो सर्वाधिक करते हैं। अपचयन प्रतिकर्मक को उपयोग से पहले या प्रयोग से पहले हल्का किया जाता है, हल्का या जिसे हम डाइल्यूट कहते हैं, डाइल्यूट किया जाता है और उपयोग से पहले, उपयोग से पहले इनके घोल को, ठीक है ना, इनके घोल को हल्का या डाइल्यूट किया जाता है। यानी कि जो अब आ, हमारे जो अपचयन वाले प्रतिकर्मक हैं उनको प्रयोग से पहले जो है कोशिश ये करेंगे कि उनका जो घोल है उसको हल्का किया जाए, हल्का यानी कि डाइल्यूट किया जाए, जो गाढ़ापन इनमें होता है उनको जो है तरल जो है, जो हल्का तरल होता है उस फॉर्मेट में जो है वो लाया जाए, उसके बाद जो है हम इसको वस्त्रों पे प्रयोग में लेते हैं। या यूं कह लीजिए हम लोग अपने vastr vigyan की भाषा में कहें तो ये जो हल्का और डाइल्यूट हम लोग यहाँ पे लिख रहे हैं ये बेसिकली क्या है, इसको हम लोग तनु बनाने की कोशिश करते हैं, तनु घोल बनाते हैं, ठीक है ना। हल्का या डाइल्यूट से तात्पर्य क्या है, जो तत्व है उसके तनु घोल जो है वो बनाए जाते हैं। कौन-कौन से प्रतिकर्मक होते हैं? अपचयन प्रतिकर्मक, अपचयन प्रतिकर्मक कौन-कौन से हैं? नंबर वन सोडियम हाइड्रोसल्फाइड, दूसरा सोडियम बाइसल्फाइड, यहाँ पे ये भी सल्फाइड होगा, तीसरा जिंक डस्ट, ठीक है। तो ये जो है हमारे अपचयन प्रतिकर्मक हैं। कौन-कौन से हैं? तीन तीन प्रकार से या तीन रूपों में जो है हम इनका प्रयोग करते हैं। सोडियम हाइड्रोसल्फाइड का प्रयोग करते हैं हम, सोडियम बाइसल्फाइड का प्रयोग करते हैं और जिंक के जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं हम ब्लीचिंग के लिए जो है उनका प्रयोग करते हैं। किस रूप में करते हैं? अपचयन प्रतिकर्मक के रूप में, यानी कि रिड्यूसिंग एजेंट्स के रूप में जो है हम इसको ब्लीच के लिए प्रयोग में लेते हैं। नेक्स्ट है विभिन्न रेशों पर विरंजन की क्रिया। विभिन्न रेशों पर विरंजन यानी कि ब्लीचिंग की क्रिया। अलग-अलग से आ, हम लोग जो है वो देखेंगे कि अलग-अलग रेशों पर जो है वो विरंजन की प्रक्रियाएं हम लोग किस प्रकार से प्रयोग में ले सकते हैं। विरंजन की जो प्रक्रिया होती है बेसिकली जो प्राकृतिक तंतु होते हैं उन पे सर्वाधिक हम लोग प्रयोग में लेते हैं, क्योंकि जो कृत्रिम तंतु होते हैं, कृत्रिम तंतुओं का निर्माण के समय ही प्रयास ये किया जाता है कि जो प्राकृतिक उसमें जो निर्मित करते समय ही जो उसमें चमक डालनी है, जो उसमें सफ़ेदी डालनी है, उसमें उसी समय पे हम पदार्थों का प्रयोग करते हैं। जो तंतु बनते ही हैं वो तंतु जो है वो बनते ही सफ़ेद रंग के हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि निर्माण की प्रक्रिया के दौरान यदि किसी प्रकार से उनमें अशुद्धियां आती हैं तो उन अशुद्धियों को दूर आसानी से सफाई करके ही किया जा सकता है। जबकि हम लोग जब प्राकृतिक तंतुओं की बात करते हैं तो इन तंतुओं के लिए हमें जो है विरंजन की प्रक्रिया को अपनाना होता है। किस के लिए हम लोग विरंजन का की प्रक्रिया अपनाते हैं या किस लिए हम लोग ब्लीच करते हैं, तो जो वस्त्रों में प्राकृतिक चमक होती है उस चमक को बरकरार रखने के लिए या वैसी चमक लाने के लिए, बरकरार तो नहीं रखी जा सकती है क्योंकि जो प्राकृतिक चमक होती है वो कहीं ना कहीं खत्म होने खत्म हो जाती है या वो चमक लुप्त होने लगती है, इस वजह से हम लोग जो है वो ब्लीचिंग करते हैं। तो वैसी चमक जो है लाने के लिए हम वस्त्रों पे क्या करते हैं, विरंजन की प्रक्रिया अपनाते हैं। चमक भी हम, वैसे चमक वाली शाइनिंग वाली बात नहीं है, जो सफ़ेदी की चमक होती है हम उसकी बात कर रहे हैं। वस्त्रों पे सफ़ेदी लाने के लिए जो है हम लोग क्या करते हैं, विरंजन का प्रयोग करते हैं। तो विभिन्न रेशों पर विरंजन की क्रियाओं को जो है अब हम लोग देखेंगे। वन बाय वन हम लोग एक एक रेशे को देखेंगे। सबसे पहले हम सूती रेशों पर देखते हैं। सूती रेशे, यदि सूती रेशों की हम लोग बात करते हैं, इस पर विरंजन के लिए सोडियम हाइपोक्लोराइट का प्रयोग किया जाता है। सोडियम हाइपोक्लोराइट का प्रयोग किया जाता है। और प्रयोग भी हम इस पे कैसे करते हैं? सोडियम हाइपोक्लोराइट, सोडियम हाइपोक्लोराइट के ठंडे घोल का प्रयोग करते हैं। के ठंडे घोल का प्रयोग हम किस पे करते हैं? सूती वस्त्रों पे bleaching के लिए करते हैं। के ठंडे घोल का प्रयोग करते हैं। यदि हम गर्म घोल की बात करते हैं, सोडियम हाइपोक्लोराइट के क्या कर रहे हैं हम? ठंडे घोल का प्रयोग कर रहे हैं। यदि गर्म घोल की बात करें, कैल्शियम या हाइड्रोजन परऑक्साइड का प्रयोग गर्म घोल के रूप में किया जाता है। गर्म घोल के रूप में किया जाता है। याद रखेंगे, सूती वस्त्रों पे जब हम लोग bleaching कर रहे होते हैं, सूती रेशों पर या सूती रेशों से निर्मित वस्त्रों पर जब हम bleaching करेंगे तो इस पर विरंजन के लिए सर्वाधिक जो उपयोग में लिया जाता है वो सोडियम क्लोराइड का प्रयोग जो है वो सर्वाधिक किया जाता है और सोडियम सॉरी सोडियम हाइपोक्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। सोडियम हाइपोक्लोराइड का जो प्रयोग हम लोग करते हैं वो ठंडे घोल के रूप में करते हैं, ठीक है, ठंडे घोल के रूप में हम इसका प्रयोग करते हैं। यदि गर्म घोल की बात करते हैं तो कैल्शियम और हाइड्रोजन परऑक्साइड का घोल जो है सूती वस्त्रों के लिए प्रयोग में लिया जा सकता है। नेक्स्ट दूसरा आते हैं, लिनन के वस्त्रों की बात करते हैं। तो लिनन के वस्त्रों पर जब हम लोग विरंजन करते हैं तो इस पे विरंजन के लिए हम क्या करते हैं, प्राकृतिक घासों का प्रयोग करते हैं, उनसे हम लोग जो है वो विरंजन प्रयोग में लेते हैं। इस पर प्राकृतिक घास का प्रयोग सर्वाधिक किया जाता है, सर्वाधिक किया जाता है। प्राकृतिक घास के साथ, प्राकृतिक घास के साथ रासायनिक प्रतिकर्मकों, रासायनिक प्रतिकर्मक मिश्रित रूप से प्रयोग में लिए जाते हैं। इनके साथ ही साथ सोडियम हाइपोक्लोराइड तथा सोडियम परऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। देखिए, लिनन के वस्त्रों की यदि हम लोग बात करें तो लिनन के वस्त्रों पर जब हम लोग bleaching करते हैं तो प्रयास यही रहता है कि जो प्राकृतिक घास होती है, जो प्राकृतिक घास होती है, इसके प्रयोग के माध्यम से जो है हम उन तंतुओं पर या उन तंतुओं से निर्मित वस्त्रों पर bleaching करते हैं। प्राकृतिक घास के साथ साथ हम रासायनिक प्रतिकर्मकों का भी जो है वो प्रयोग लिनन के वस्त्रों पर कर सकते हैं, जिसमें सोडियम हाइपोक्लोराइड और सोडियम पेरोक्साइड का प्रयोग करेंगे। अब इसमें भी आप ध्यान रखेंगे, जो सोडियम हाइपोक्लोराइड और पेरोक्साइड का प्रयोग कर रहे हैं, इसमें पहले जो है फर्स्ट नंबर पे हम क्या करेंगे, पहले हम इसका प्रयोग करेंगे, पहले इसका उपयोग करेंगे। किसका उपयोग करेंगे? पहले हम सोडियम हाइपोक्लोराइड का प्रयोग करेंगे और सोडियम हाइपोक्लोराइड के प्रयोग के पश्चात हम सोडियम पेरोक्साइड का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। सोडियम पेरोक्साइड का प्रयोग कर, कब करेंगे? सोडियम हाइपोक्लोराइड के पश्चात, क्लोराइड के प्रयोग के पश्चात।
ध्यान रखेंगे, हम इन दोनों प्रतिकर्मकों का प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन इसमें भी सीक्वेंस जो है वो होना चाहिए। पहले नंबर पे हम सोडियम हाइपोक्लोराइड का प्रयोग करेंगे और दूसरे नंबर पे हम सोडियम परऑक्साइड का प्रयोग करेंगे। तो ये जो है लिनन के वस्त्रों पर bleaching हुई। नेक्स्ट आते हैं तीसरा नंबर, रेशम के वस्त्रों पर bleaching. रेशम के वस्त्रों पर यदि ब्लीच की बात करते हैं तो इस प्रकार के वस्त्रों पर हाइड्रोजन परऑक्साइड या सल्फर डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है, का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद ध्यान रखेंगे, रेशम के वस्त्रों पर जब हम लोग ब्लीच करते हैं और ब्लीच में हम लोग हाइड्रोजन पेरोक्साइड का प्रयोग कर सकते हैं या सल्फर डाइऑक्साइड का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे या लिख देती हूँ, यहाँ पे इन दोनों में से किसी एक का प्रयोग जो है हम क्या करते हैं, bleaching के लिए करते हैं। जब भी ब्लीच की प्रक्रिया संपादित हो जाती है या वस्त्रों पर जब bleaching कर ली जाती है तो इन दोनों के प्रयोगों से या इनमें से किसी एक के प्रयोग से जब हम लोग वस्त्रों पर ब्लीच करते हैं, रेशमी वस्त्रों पर जब ब्लीच कर लेते हैं तो ब्लीच के पश्चात जो है वस्त्रों को ठंडे पानी से धोना चाहिए। ब्लीच के पश्चात वस्त्रों को ठंडे पानी से धोना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है रेशम के वस्त्रों पर ब्लीच की हमने बात की। नेक्स्ट आते हैं चौथा, ऊनी वस्त्रों पर ब्लीच। ऊनी वस्त्रों पर ब्लीच की जब हम लोग बात करते हैं तो रेशम के समान ये भी जो है वो जांतव रेशा है। ऊनी रेशा क्या होता है? ऊनी वस्त्र जांतव रेशे से निर्मित होते हैं, जांतव रेशों से निर्मित होते हैं, हम सभी जानते हैं। इसलिए इन वस्त्रों पर रेशम के ही समान रेशम के ही समान हाइड्रोजन परऑक्साइड तथा सल्फर डाइऑक्साइड का प्रयोग ब्लीच के लिए किया जाता है, ब्लीच के लिए किया जाता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे ऊनी वस्त्रों पे ब्लीचिंग जो है बिल्कुल रेशम के वस्त्रों के समान ही जो है हम लोग करेंगे। हाइड्रोजन पेरोक्साइड का प्रयोग करके या तो करेंगे या सल्फर डाइऑक्साइड का प्रयोग करके करेंगे। नेक्स्ट आते हैं पांचवा, रेयॉन के वस्त्रों पर ब्लीच। यदि रेयॉन के वस्त्रों की ब्लीच पर ब्लीच की हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे हल्के ब्लीच का प्रयोग किया जाता है। रेयॉन के वस्त्रों पर हल्के ब्लीच का प्रयोग किया जाता है, हल्के ब्लीच का प्रयोग किया जाता है। हल्के ब्लीच से तात्पर्य क्या है कि जो भी ब्लीच हम कर रहे होते हैं उनके हल्के घोल का, हल्के घोल अर्थात तनु घोल का प्रयोग जो है इन पे किया जाता है। वैसे तो रेयॉन पे, रेयॉन पर ब्लीच की आवश्यकता नहीं होती है, आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन फिर भी जहाँ पे भी लगता है कि उस पे हमें ब्लीचिंग करनी चाहिए तो उस ब्लीचिंग के लिए हमें क्या करना होगा, हल्के तनु घोल या डाइल्यूटेड जो घोल होते हैं उनका प्रयोग करना चाहिए। सोडियम हाइपोक्लोराइड, हाइपोक्लोराइड के हल्के घोल रेयॉन के वस्त्रों के लिए उपयोगी होते हैं, उपयोगी होते हैं। ऐसा लगता है कि हमें जो है रेयॉन पे ब्लीच की आवश्यकता है तो ध्यान रखेंगे तंतुओं के निर्माण के समय ही तंतुओं के निर्माण के समय ही जो है हम कोशिश करेंगे कि हम कुछ ऐसे रसायनों का प्रयोग करें जिनसे जो हमारे तंतु हैं, तंतु ही ऑलरेडी जो है वो वाइट कलर के, सफ़ेद रंग के जो है वो निर्मित होते चलें। यदि फिर भी ऐसा लगता है कि तंतुओं के निर्माण के पश्चात भी वस्त्र जो निर्मित हुए हैं उन तंतुओं से उन पे bleaching की आवश्यकता महसूस हो रही है, तो ध्यान रखेंगे सोडियम हाइपोक्लोराइड के तनु घोल का प्रयोग करेंगे। तनु या हल्के घोल का प्रयोग करके रेयॉन के वस्त्रों पर ब्लीच की जाती है। लास्ट हम आते हैं नायलॉन के वस्त्रों पर ब्लीच। छठवां, नायलॉन के वस्त्रों पर ब्लीच। तो इस प्रकार से नायलॉन के वस्त्रों पर यदि ब्लीच की हम लोग बात करते हैं तो इसके लिए सोडियम क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। नायलॉन पर ब्लीच के लिए सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड प्रयोग में लिया जाता है। इस वस्त्र पे भी, नायलॉन के वस्त्र की यदि हम लोग बात करें तो इस वस्त्र पे भी जो है वो ब्लीच की आवश्यकता कम ही पड़ती है। लेकिन यदि ऐसा लगता है कि उस पे जो है bleaching करनी है, उस पे हमें विरंजन का प्रयोग करना है, तो सोडियम क्लोराइड का प्रयोग करके हम विरंजन का कार्य नायलॉन के वस्त्रों पर कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो वस्त्रों पे विरंजन है, ये टॉपिक जो है हमने क्या किया, कंप्लीट कर लिया। एक क्विक रिवीजन ले लेते हैं वस्त्रों पे विरंजन की प्रक्रिया का। देखिए वस्त्रों पे विरंजन की आवश्यकता क्यों होती है। वस्त्रों पे विरंजन की आवश्यकता इसलिए महसूस होती है कि जब वस्त्र निर्माण की प्रक्रिया होती है उस दौरान जो रेशे होते हैं, रेशे पे ग्रीस या अन्य अशुद्धियां आ जाती हैं। और प्राकृतिक रूप से यदि हम तंतुओं की बात करें तो तंतुओं में मोन, पैक्टिन या वर्णक की उपस्थिति के कारण जो उनकी सफ़ेदी है वो क्या होती है, धीरे धीरे लुप्त होती जाती है या सफ़ेदी जो है वो पूर्णतः नहीं नजर आती है या उनसे निर्मित होने वाले वस्त्र जो है वो सफेद नहीं होते हैं। तो वस्त्रों को सफेद करने की जो प्रक्रिया होती है उसे ही हम bleaching या विरंजन कहते हैं। विरंजन हम दो रूपों में करते हैं। विरंजन की प्रक्रियाएं दो रूपों में होती है, प्राकृतिक विरंजन की प्रक्रिया और कृत्रिम विरंजन की प्रक्रिया। प्राकृतिक विरंजन की प्रक्रिया की बात हम लोग सबसे पहले करते हैं। इस प्रकार के विरंजन के लिए हरी घास तथा सूर्य की किरणों का प्रयोग किया जाता है। मुख्य रूप से जो है वो किया जाता है, जिसमें समय और श्रम जो है अधिक लगता है, ध्यान रखेंगे। और समय श्रम के साथ साथ स्थान भी जो है क्या होता है, अधिक प्रयोग में लिया जाता है। और जिन वस्त्रों पर, जिन रेशों पर रसायनों का हानिकारक प्रभाव पड़ता है, जो केमिकल्स हम लोग प्रयोग में लेते हैं विरंजन का, यदि ऐसे कोई रसायन है सॉरी ऐसे कोई रेशे हैं जिन पर उनका हानिकारक प्रभाव पड़ता है, तो उन वस्त्रों पर सदैव प्राकृतिक विरंजन प्रयोग में लिया जाता है। कृत्रिम विरंजन की बात करते हैं तो इस प्रकार के विरंजन के लिए रासायनिक पदार्थों का प्रयोग किया जाता है, लेकिन ध्यान रखेंगे जिस वस्त्र पे हम रासायनिक विरंजन का प्रयोग कर रहे हैं, रेशा किस प्रकार का है, उसकी प्रकृति क्या है, उस पर भौतिक रासायनिक अभिक्रियाएं किस प्रकार से होती हैं, क्या प्रभाव पड़ता है, रेशों को हमें समझना आवश्यक है और जिस रसायन से हम विरंजन करने जा रहे हैं उस, उस रसायन को भी हमें जो है समझना अत्यंत आवश्यक है। तो जो रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा या कृत्रिम विरंजन प्रयोग में लिए जाते हैं उनमें हम रसायनों को भी समझेंगे और साथ ही साथ जो जिस रेशे पर हम विरंजन की प्रक्रिया करने जा रहे हैं उस रेशे की समझ भी जो है हमारे पास होनी चाहिए। ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, विरंजन की प्रक्रिया के लिए जो पदार्थ प्रयोग में लिए जाते हैं उन्हें विरंजक कहा जाता है। विरंजन की प्रक्रिया के लिए यानी कि ब्लीचिंग के लिए जो भी एलिमेंट्स प्रयोग में लिए जाते हैं उन्हें ही हम क्या कहते हैं, विरंजक यानी कि ब्लीच कहते हैं। विरंजक दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से प्रकार हैं? एक ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक होते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, और दूसरा अपचयन प्रतिकर्मक यानी कि रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। सबसे पहले ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक की बात करते हैं। इस प्रकार के प्रतिकर्मक में ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होती है, यानी कि जब ये वस्त्रों के संपर्क में आते हैं तो वस्त्रों में के संपर्क में आते ही जो इनके यौगिक होते हैं दाग धब्बों के ऊपर प्रतिक्रिया करते हैं और उनको रंगहीन बना देते हैं। जो दाग धब्बों के रंग होते हैं उन्हीं को रंगहीन बना देते हैं, जिससे वस्त्र क्या लगने लगते हैं, सफेद लगने लगते हैं। वानस्पतिक रेशों से निर्मित वस्त्रों के लिए ये अधिक उपयोगी होते हैं। ठीक है, ऑक्सीकारक प्रतिकर्मक की हम लोग बात करते हैं तो आठ प्रकार के जो है प्रतिकर्मक या एजेंट्स जो है ऑक्सीकारक कारक प्रक्रिया के लिए प्रयोग में लिए जाते हैं। सूर्य की रोशनी प्लस हरी घास, potassium permanganate, sodium hypochlorite, sodium perborate, hydrogen peroxide, sodium chloride, potassium dichromate और पोटेशियम पर सल्फेट का प्रयोग जो है हम लोग करते हैं। नेक्स्ट जो दूसरे एजेंट है, जो दूसरा प्रतिकर्मक है उसे अपचयन प्रतिकर्मक का नाम दिया गया है। इसका प्रयोग करने पर वस्त्र के ऑक्सीजन जो जब हम इस प्रकार से इनमें रसायनों का प्रयोग करते हैं, जो हमारे रिड्यूसिंग एजेंट है उनके लिए जिस भी रसायन का प्रयोग करते हैं उस रसायन के प्रयोग के पश्चात ही जो वस्त्र में उपस्थित ऑक्सीजन है वो क्या होते हैं, धीरे धीरे जो है वो खत्म होने लगते हैं और इस प्रकार से जो वस्त्र हैं वो प्राकृतिक रूप से जो है वो सफेद नजर आते हैं। इस प्रक्रिया को या इस प्रकार के प्रतिकर्मक का प्रयोग जो जांतव रेशे होते हैं उन पे सर्वाधिक किया जाता है, जिनमें ऊन और रेशम जो है वो महत्वपूर्ण है। अपचयन प्रतिकर्मक को उपयोग से पहले इनके घोल को जो है डाइल्यूट किया जाता है, यानी कि इनका तनु घोल, हल्का घोल बनाया जाता है, तब इसके बाद जो है इसका प्रयोग किया जाता है। तीन प्रकार के प्रतिकर्मक हैं यहाँ पे, सोडियम हाइड्रोसल्फाइड, सोडियम बाइसल्फाइड और जिंक के डस्ट भी इसके लिए प्रयोग में लिए जाते हैं।
नेक्स्ट आते हैं विभिन्न रेशों पर विरंजन की क्रिया। सबसे पहले सूती रेशों की बात करते हैं तो इस पर विरंजन के लिए सोडियम हाइपोक्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। सूती रेशों पर याद रखेंगे, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से प्रश्न आपके यहाँ पे बनते हैं। सूती रेशों पर कौन से विरंजन की प्रक्रिया या कौन से रसायन को जो है विरंजन के लिए प्रयोग में लिया जाता है, तो सोडियम हाइपोक्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। सोडियम हाइपोक्लोराइड के ठंडे घोल का प्रयोग किया जाता है और यदि हम गर्म घोल की बात करते हैं तो कैल्शियम और हाइड्रोजन परऑक्साइड के गर्म घोल जो है वो सूती वस्त्रों पे प्रयोग में लिए जाते हैं। दूसरा हम आते हैं लीनन के वस्त्रों में, तो लीनन के वस्त्रों पर जो हरी घास होती है उसके विरंजन का प्रयोग किया जाता है। प्राकृतिक घास जो होती है उसका प्रयोग किया जाता है। प्राकृतिक घास के साथ रासायनिक प्रतिकर्मक मिश्रित रूप से प्रयोग में लिए जाते हैं, यानी कि जो प्राकृतिक घास है वो प्लस रासायनिक प्रतिकर्मक का एक मिश्रण तैयार किया जाता है और उससे जो है वो विरंजन की प्रक्रिया लीनन के वस्त्रों पर की जाती है। सबसे पहले सोडियम हाइपोक्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। इस उपयोग के पश्चात सोडियम परऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है रेशम के वस्त्रों की हम लोग बात करते हैं तो इस प्रकार के वस्त्रों पर हाइड्रोजन पेरोक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है और इस प्रकार के विरंजन का प्रयोग करने के पश्चात अर्थात वस्त्रों पर ब्लीचिंग के पश्चात ठंडे पानी से जो है उसको धोया जाता है। ऊनी वस्त्रों की बात करते हैं तो इस वस्त्र में भी हम लोग ब्लीचिंग के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं और प्रयोग के पश्चात जो है जब ब्लीच हो जाती है तो इसे भी जो है ठंडे पानी से धोने का प्रयास किया जाता है। रेयॉन के वस्त्रों की बात करते हैं तो हल्के ब्लीच का प्रयोग रेयॉन के वस्त्रों पे किया जाता है। वैसे तो ब्लीच की रिक्वायरमेंट रेयॉन के वस्त्रों पे कम ही होती है, नहीं होती है, ना के बराबर होती है, लेकिन यदि फिर भी आवश्यकता महसूस होती है तो सोडियम हाइपोक्लोराइड के तनु घोल का प्रयोग रेयॉन के लिए करना चाहिए। और लास्ट नायलॉन के वस्त्रों की बात करते हैं हम लोग तो नायलॉन पर जो ब्लीच होता है उसके लिए सोडियम क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से वस्त्र निर्माण की प्रक्रिया के पश्चात, यानी कि जब वस्त्र निर्मित किए जाते हैं तो निर्माण की प्रक्रिया के पश्चात वस्त्रों पे अनेक अशुद्धियां नजर आती हैं, अनेक प्रकार की अशुद्धियां नजर आती हैं। कुछ अशुद्धियां प्राकृतिक होती हैं, यानी कि रेशों के साथ ही अशुद्ध होते हैं, जैसे रेशों में जो मोम होता है, पैक्टिन होता है, जो वर्णक होते हैं, ये प्राकृतिक रूप से आती हैं अशुद्धियां। और कुछ अशुद्धियां वस्त्र निर्माण के दौरान जो है वो आ जाती हैं, जैसे करघे से तेल का दाग लगना, धब्बा लगना, ग्रीस का दाग लगना, वस्त्रों पे इस प्रकार से प्राकृतिक रूप से भी आई और निर्माण के दौरान भी आई, लेकिन जैसे भी आई वस्त्र जो है हमारे देखने में जो है अनाकर्षक महसूस होते हैं। तो उनमें आकर्षण लाने के लिए, आकर्षण लाने के दृष्टिकोण से इस प्रकार के ब्लीचिंग्स का प्रयोग किया जाता है या इस प्रकार की परिसज्जाओं का प्रयोग किया जाता है। और इन परिसज्जाओं में जो है आज की क्लास में हम लोगों ने ब्लीचिंग को जो है वो देखने का प्रयास किया, अर्थात विरंजन के माध्यम से जो है वस्त्रों को किस प्रकार से आकर्षक बनाया जा सके। अगली क्लास में हम रंगाई की बात करेंगे, देन हम परिसज्जाओं को कंटिन्यू करते हुए छपाई की बात करेंगे।